नमस्ते, paisa bolta hai में आपका स्वागत है। मैं अनीश गुप्ता। आज हमारे साथ मोनिशा जी है। मोनिशा जी आज मुझसे कुछ टैक्सेशन, इनकम टैक्स, जो भी टैक्स रिलेटेड सवाल है वो पूछना चाहती हैं। नमस्ते मोनिशा जी।
नमस्ते। अभी इनकम टैक्स क्या है? सभी सैलरीड पर्सन से सबको इनकम टैक्स लगा जाएगा क्या?
सो इनकम टैक्स यानी आय के ऊपर आपका टैक्स, आय टैक्स यानी कर, तो इसलिए तो उसको कहते हैं आयकर। तो अभी जो भी है इंडिया में, जो भी ढाई लाख रुपए की सालाना ढाई लाख रुपए से ज़्यादा कमाता है उसको इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करना ज़रूरी है। और इनकम टैक्स जो आपकी आय पे होता है, और दूसरा होता है sales tax, goods and sales and service tax, जो आप सामान खरीदते हैं या सर्विस लेते हैं उस पे आता है। तो इंडिया में ढाई लाख रुपए तक आय के ऊपर कोई टैक्स नहीं है, ढाई लाख के ऊपर टैक्स है, ढाई लाख से पाँच लाख के ऊपर पाँच परसेंट टैक्स है। वैसे ही टैक्स स्लैब बढ़ता जाता है। और इंडिया में इनकम टैक्स 1962 में फर्स्ट एक्ट आया गया था और अभी उसको उसमें बहुत बदलाव किए जाते हैं। तो इनकम टैक्स जैसे जैसे जो राजनीति जैसे जैसे जो जो राजनीति करने आते हैं वो किस तरफ भारत की अर्थव्यवस्था को लेना लेके जाना चाहते हैं या किस तरफ एनकरेज करना चाहते हैं या बढ़ावा देना चाहते हैं, वैसे वैसे स्कीम आते हैं।
राजनीति।
जैसे पहले इनकम टैक्स में हाउसिंग के लिए मतलब घर खरीदने पे छूट मिली थी, घर खरीदो तो घर की ब्याज पे छूट मिलती है, घर के जो लोन आप रीपे करते हो उस पे छूट मिलती है। तो अलग-अलग एंगल से जो राजनीति के राजनीति में जब आते हैं वो अर्थव्यवस्था को किस दिशा में लेने जाते हैं, इनकम टैक्स आयकर से एक वो दिशा देना चाहते हैं।
अभी मेरे पास अ, दो ऑप्शन है। एक मैं शेयर्स उसमें सब अपने पैसों को इन्वेस्ट करूँ या फिर लैंड ऐसे रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करूँ। ये दोनों इन्वेस्टमेंट में किस इन्वेस्टमेंट मुझे टैक्स अ, कम ब- भरना पड़ेगा?
सो शेयर मार्केट, क्योंकि इन भारत में शेयर मार्केट में लोग इतना इन्वेस्ट नहीं करते थे, तो पहले शेयर मार्केट में लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स यानी जो एक साल से ज़्यादा आप शेयर में मुनाफा कमाते हो वो उस पर कोई टैक्स नहीं था। क्यों क्यों ये किया गया था, क्यों राजनेताओं ने ये किया था? क्योंकि जो शेयर मार्केट है उसको बोलते हैं हम रिस्क कैपिटल। रिस्क कैपिटल यानी उसमें लॉस भी हो सकता है, मुनाफा भी हो सकता है। तो इस अगर आपको भारत की अर्थव्यवस्था को और आगे बढ़ाना है तो ये रिस्क कैपिटल जरूरी है, क्योंकि बिजनेस बिजनेस करने के लिए रिस्क कैपिटल चाहिए। अगर ये एलिजिबिलिटी या ये सब राजनेताओं ने दिया था या ये सोच सोचा था कि इससे बिजनेस बढ़ेगा और, और लोगों को एनकरेजमेंट होगा कि वो बिजनेस अपना लिस्ट करें और शेयर शेयर मार्केट में अपना लिस्ट करें और पैसा उठाएं।
तो ये एक लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स और शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन्स आता है शेयर मार्केट में। बट जब आप लैंड में जाते हैं तो लैंड लैंड में लैंड में भी गवर्नमेंट ने बहुत छूट दी थी कि आप अगर घर बेचते हैं और घर बेच के जो आपको मुनाफा हुआ आप वापस घर में डालते हैं, घर खरीदते हैं, तो उसका भी छूट मिलता है। ये क्यों किया था? क्योंकि लोग जब भारत की अर्थव्यवस्था 1991 के बाद बहुत खुली तो ज़मीनों के दाम, लैंड के दाम, फ्लैट के दाम बहुत बढ़ने लगे और यही चाहते थे कि वापस जो भी आप मुनाफा हो लोग टैक्स देने से संकोच करते थे, तो इस इसलिए राज कि वापस आप उसमें ही लगाएंगे तो आपको छूट मिलेगा।
हुँ। हुँ।
ऐसे शेयर मार्केट में नहीं है कि शेयर मार्केट से मुनाफा कमाया आपने वापस शेयर में लगाया तो मेरे को छूट नहीं मिलती है, लेकिन सिर्फ लैंड में या जो भी रियल एस्टेट में है मैं वापस खरीदूंगा तो मुझे छूट मिलती है, क्योंकि वो चाहते जब रियल एस्टेट या आप लैंड में वापस पैसे लगाते तो बहुत जॉब क्रिएशन, जॉब क्रिएशन यानी क्योंकि जो कंस्ट्रक्शन होगा तो बहुत डिमांड बढ़ेगा, जॉब्स बढ़ेगा, लेबर का काम बढ़ेगा, स्टील का डिमांड बढ़ेगा, फैक्ट्री लगेगी, तो इसलिए था कि वापस उसमें री इन्वेस्ट किया जाए।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
लेकिन आप शेयर में, शेयर मार्केट में ऐसे दिया नहीं है गवर्नमेंट ने। आप तो देखिए तो इनकम टैक्स या आयकर में आप जैसे स्कीम देते हैं या जैसे छूट देते हैं उससे कितना बदलाव या कितना इम्पैक्ट आता है अर्थव्यवस्था पे, ये बहुत एक गहरी सोच चाहिए कि क्या करने से क्या इम्पैक्ट आएगा।
अभी मेरे पास अ, मैं कोई भी काम नहीं कर रही हूँ मगर मैं- मुझे रेंटल इनकम आ रहा है, तो उसमें भी टैक्स लगेगी क्या?
हाँ, सो जैसे ढाई लाख ढाई लाख तक सबको छूट है, और अभी अगर सिर्फ पाँच लाख तक है तो पाँच लाख, अगर पाँच लाख के ऊपर जाता ही तो आपको टैक्स आयकर भरना पड़ता है, तो पाँच लाख तक भी नहीं है टैक्स।
ओके।
और जो आपकी रेंटल या किराया आता है, किराए पे आपको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया तीस परसेंट स्टैंडर्ड छूट देती है। सपोज आपको तीस हजार रुपये महीना आ रहा है तो साल का तीन लाख साठ हजार रुपये आया, तो आपको गवर्नमेंट देती है something called standard deduction.
हुँ, हुँ।
Standard deduction यानी तीस परसेंट। लोग क्या करते हैं कि मेरे को खर्चा होता है रेंट कलेक्ट करने में या घर मेंटेन करने में, तो तीस परसेंट सीधा छूट देती है उसके लिए, तो आपका तीन लाख साठ हजार पे एक लाख आठ हजार ऐसे ही माफ़ कर दिया जाता है, वो आपकी आय में से कम कर दिया जाता है।
हुँ।
वैसे जो आप टैक्स भरते हैं, क्योंकि म्युनिसिपल टैक्स भरना पड़ता है, प्रॉपर्टी टैक्स, ये सब, इस सब की भी छूट मिलती है।
हुँ।
इसके बाद आपको रेंटल इनकम, अगर आपने इसको लोन पे लिया है, लोन पे यानी कर्ज लेके अगर ये फ्लैट या जो भी प्रॉपर्टी लिया जिससे रेंट आ रहा है, तो इसका इंटरेस्ट भी आपको छूट मिलती, इसका इंटरेस्ट पे भी आपको रेंटल वेवर मिलता है।
हुँ।
फिर उसके बाद ही आपका टैक्स होता है। तो ऑलमोस्ट एंड ऑलमोस्ट ये ऐसे हो गया कि बिजनेस की तरह आपको इतना सारा छूट मिलता है। तो ये सब एनकरेज करने के लिए कि लोग घर खरीदें और किराए पे चढ़ाएं, तो ये सब स्कीम डिवाइस किया गया है और इसके बाद ही टैक्स लगता है। ऐसे कोई फ्लैट टैक्स मतलब कि एक रुपये भी कमाए तो किराए पे टैक्स नहीं है, सब सब टैक्स स्लैब के ऊपर जाएगा तो ही टैक्स है, वैसे तो फिर किराए पे भी सेम लॉजिक अप्लाई होता है।
अभी सैलरीड पर्सन ईयरली उनको टीडीएस भरना पड़ता है, ये टीडीएस और टैक्स क्या है?
तो गवर्नमेंट ने टीडीएस का कॉन्सेप्ट लाया क्योंकि गवर्नमेंट को नहीं तो क्या होगा, जैसे अभी thirty first July tax filing date है तो सिर्फ उसी महीने टैक्स मिलेगा, हर हर टाइम टैक्स नहीं, क्योंकि जब इनकम टैक्स फाइल करोगे तभी टैक्स मिलेगा।
हुँ।
तो गवर्नमेंट ने क्या किया, जो जो लोग एम्प्लॉय करते हैं, मतलब जो जो लोग क्या कहते हैं एम्प्लॉय रखते हैं या कर्मचारी है, उनको बोल दिया गया है कि आप पहले से ही काट के भरिए।
हुँ। हुँ।
तो क्या होता है, गवर्नमेंट को पहले से ही टीडीएस टीडी टी टैक्स जो है टीडीएस के रूप में पहले ही मिल जाता है। टीडीएस यानी कि टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स, जो आप टैक्स फाइलिंग के टाइम भरने वाले हैं वो आप पहले ही गवर्नमेंट को किस्तों में, मतलब छोटे छोटे पोर्शन में पहले से ही दे रहे हैं।
ओके। हुँ। ओके।
क्योंकि अगर क्या होगा, अभी थर्टी फर्स्ट जुलाई या जो भी ड्यू डेट पे आके अगर आप बोलोगे कि ये टैक्स भरो, ज़रूरी नहीं है वो सैलरीड आदमी वो बचा के रखा होगा, फिर गवर्नमेंट को पे करने के लिए पैसा भी नहीं होगा, तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगी, बहुत सारे झंझटें आएंगी।
हुँ। हुँ।
तो हर साल जो भी एम्प्लॉय करते हैं वो टीडीएस काट के गवर्नमेंट को भरते हैं, और जब आप रिटर्न फाइल करते हैं वो जितना जो आप जितना आपको सैलरी मिला उस हिसाब से आप फाइल करेंगे, तो ये टीडीएस वहाँ पे रिफ्लेक्ट हो जाएगा।
हुँ।
अगर कुछ बाकी होगा तो आप पे करेंगे, नहीं तो आपको रिफंड मिल जाएगा। अभी सैलरी लोगों को अपना जैसे दो रिजीम है अभी, ओल्ड रिजीम और न्यू रिजीम। न्यू रिजीम में आपको कोई प्रूफ सबमिट करने की ज़रूरत नहीं है। ओल्ड रिजीम में आपको एच आर ए, सेविंग्स का प्रूफ, मेडि, मेडिकल का प्रूफ, बहुत सारे एग्जाम्पशंस जो अवेलेबल है आपको उसका प्रूफ सबमिट करना पड़ता है, तभी उस हिसाब से टीडीएस कैलकुलेशन होता है।
हुँ। ओके।
सपोज कई बार अभी थर्टी जैसे मार्च आ रही है और अगर आपने वो प्रूफ सबमिट नहीं कर पाए, ज़रूरी नहीं है कि आपको तभी सबमिट करना है, टैक्स ज़्यादा डिडक्ट करेगा आपका एम्प्लॉयर, लेकिन जब आप रिटर्न फाइल कर रहे हैं तो आप तब भी, भी क्लेम कर सकते हैं और तब ये छूट आपका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप अगर सबमिट करोगे तो ही मिलेगा, इनकम टैक्स रिटर्न में भी आप उसको सही कर सकते हैं।
अ, तो अभी आपने कहा कि 5 लाख से कम अ, अगर मेरा इनकम ईयरली इनकम है तो मुझे टैक्स भरने का ज़रूरी नहीं है। तो क्या मुझे निल रिटर्न्स भरने का ज़रूरी है?
हाँ, तो ढाई लाख से कम जो कमाते हैं वो उनको टैक्स रिटर्न भरना ज़रूरी नहीं है इनकम टैक्स एक्ट की तहत। लेकिन जो ढाई लाख से पाँच लाख भी कमाते हैं उनको रिटर्न फाइल करना ज़रूरी है, लेकिन आपका टैक्स ज़ीरो होगा। टैक्स ज़ीरो होना और टैक्स नहीं फाइल करना अलग चीज़ है।
हुँ।
टैक्स नहीं फाइल जब करना आपका ढाई लाख से कम है, ढाई लाख से पाँच लाख जब आपका है तो टैक्स रिटर्न ज़रूर से फाइल कीजिए, क्योंकि ये आपका लायबिलिटी है, मतलब टैक्स रिटर्न फाइल करना ज़रूरी है।
ओके।
और जो ढाई लाख से भी कम है, कई लोग फाइल करते हैं क्योंकि रिकॉर्ड मेंटेन करने के लिए कि हाँ मैं इनकम टैक्स रिटर्न, क्योंकि कई बार ही जो डिपेंडेंट्स होते हैं अगर उनको विदेश जाना तो इनकम टैक्स रिटर्न कई कई कंट्रीज में पूछते हैं कि आपने इनकम टैक्स रिटर्न भरा है कि नहीं, तो अब सबमिट करना पड़ता है। तो ये अच्छा होगा कि जो भी कमाए वो आप अपना इनकम टैक्स रिटर्न भरिए, क्योंकि वो आपको बाद में बहुत काम आता है।
हुँ। हुँ। तो अ, नील रिटर्न्स फाइल करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि फ्यूचर में ऐसा जैसे आपने कहा अब्रॉड जाने का प्लान्स है, तो इ इस टाइम पे हमें यूज़ होगा।
यस, तो निल रिटर्न्स भी फाइल करना। आप एक रिटर्न फाइल करेंगे तो आप एक गवर्नमेंट को आप ये बता रहे हैं कि हाँ मेरी इतनी इनकम थी। कई लोग नहीं फाइल करते और कभी बाद में भी आके इनकम टैक्स बोल सकता है आपकी इनकम थी आपने नहीं फाइल किया, तो उसमें इनकम टैक्स बहुत सालों तक खोल सकता है।
हुँ।
लेकिन आपने अगर रिटर्न फाइल किया है और अगर बाद में किस गवर्नमेंट शायद कोई टाइम है इतने टाइम तक ही वो आपका फाइल खोल सकता है, लेकिन आपने रिटर्न ही नहीं फाइल किया और आपका कोई इनकम था, इनकम टैक्स था, तो स्क्रूटनी भी कर सकते हैं या आपको कोई केस भी आ सकता है या इनकम टैक्स से नोटिस भी।
हुँ। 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 ओके।
और जिन जिन के पास ढाई लाख से भी कम इनकम है लेकिन टीडीएस है, तो वो टीडीएस क्लेम करने के लिए आपको रिटर्न तो फाइल करना पड़ेगा ना।
हुँ।
आप रिटर्न नहीं फाइल करोगे तो वो टीडीएस का रिफंड आपको आएगा नहीं।
ओके। ओके।
तो टीडीएस रिफंड जो टीडीएस कटा है आपका ढाई लाख से भी कम इनकम है, उसको क्लेम करने के लिए आपको फाइल तो करना ही पड़ेगा।
हुँ।
धन्यवाद मोनिशा जी।
धन्यवाद।
आज हमने मोनिशा जी के साथ इनकम टैक्स या आयकर के बारे में डिस्कशन किया। ये डिस्कशन बहुत इतना इन डेप्थ या इतना गहराई में नहीं था, हमने बहुत ऊपर ही ऊपर से बात किया। PersonalFinance या लोगों को जो आयकर पे बहुत सारे सवाल हो सकते हैं, आज हमने बहुत कम बात की है। ज़रूर आने वाले हफ्तों में हम लोग और बात करेंगे कि इनकम टैक्स में क्या-क्या प्रावधान है। Paisa bolta hai देखने के लिए आप, आपका धन्यवाद। इसको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और घंटी का नोटिफिकेशन बटन दबाइए ताकि जो जो अगले वीडियो आएंगे उसका नोटिफिकेशन आपको जारी होगा। इस पे कमेंट भी कीजिए और लाइक भी कीजिए और अपने दोस्तों रिश्तेदारों सबके साथ शेयर कीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।
निवेश का बारे में, शेयर मार्केट का बारे में हर दिन हम अपडेट करेंगे paisa bolta hai हिंदी चैनल में। आप लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए।